अरे दोस्तों, अभी अभी आपके विश्वविद्यालय बोले तो बीएन मंडल यूनिवर्सिटी मधेपुरा से बहुत ही बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। जी हाँ दोस्तों, BA BSc BCom part three वाले बच्चे महीनों से इंतजार कर रहे थे अपने एग्जाम का, फाइनली इंतजार की घड़ी खत्म हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, अभी अभी आपके विश्वविद्यालय के द्वारा एग्जाम प्रोग्राम जारी कर दी गई है। एग्जाम सेंटर लिस्ट आपका कहाँ पड़ने वाला है और एडमिट कार्ड आप कैसे एक मिनट में डाउनलोड कर पाओगे, सारी प्रक्रिया सारी जानकारी आपको यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप समझाने का काम किया जाएगा। जैसा कि आप सभी को ज्ञात होना चाहिए, आज से करीब दो सप्ताह पहले बीएनएमयू के द्वारा पार्ट थ्री का एग्जाम रूटीन जारी की गई थी, उन्हें कैंसिल कर दिया गया है। ठीक है, उन्हें कैंसिल कर दिया गया। पुनः जो है बीएनएमयू के द्वारा न्यू एग्जाम रूटीन जारी की गई है। तो मैं यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप आपको सारी जानकारी देने का काम करूंगा। इस वीडियो को देखने के बाद आपको किसी और वीडियो देखने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। यहाँ पर जो भी बातें होंगी हंड्रेड परसेंट गारंटी वाली बातें होती होगी। पहले हम लोग आज का न्यूज़पेपर देख लेते हैं, इसके बाद हम लोग एडमिट कार्ड, सेंटर लिस्ट, इसके बाद एग्जाम रूटीन की जानकारी प्राप्त करेंगे। ठीक है, तो प्यारे मित्रों, जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख सकते हो, ये आज का न्यूज़पेपर है। इसमें कहा गया है विश्वविद्यालय में स्नातक पार्ट थर्ड परीक्षा को लेकर तैयारी जो है तेज कर दी गई है। पार्ट थर्ड में कुल मिलाकर पचास हज़ार से अधिक छात्र छात्राएं होंगे शामिल। पचास हज़ार में एक आप भी हैं। ठीक है, यहाँ से देख सकते हो सत्रह से लेकर यानी कि सत्रह नवंबर से लेकर अट्ठाईस नवंबर तक होगी स्नातक पार्ट थर्ड की परीक्षाएं। ठीक है, सत्ताईस और अट्ठाईस नवंबर को सभी ग्रुप का जो है जीएस पेपर की परीक्षाएं ली जाएंगी। तो प्यारे दोस्तों, यहाँ पर मैं सारी जानकारी आप लोगों को देने का काम करूँगा। और जिन बच्चों ने अभी तक एग्जाम फॉर्म नहीं भरा है वो पाँच नवंबर तक अपना एग्जाम फॉर्म भर पाएंगे पार्ट थ्री। तो प्यारे दोस्तों, देख सकते हो परीक्षा नियंत्रक आपके कहते हैं कि लिखित से पहले ली जाएगी प्रैक्टिकल की परीक्षा, छात्र छात्राओं के ऑनर्स और जनरल परीक्षा की आयोजित होगी। ठीक है, तो जिन बच्चों ने अभी तक एग्जाम फॉर्म नहीं भरा वो पाँच नवंबर तक भर जाए भर पाएंगे अपना पार्ट थर्ड का एग्जाम फॉर्म। बीएनएमयू स्नातक पार्ट थर्ड सेशन की बात करें दो हज़ार उन्नीस से बाईस परीक्षा के लिए छुटे हुए स्टूडेंट की परीक्षा फॉर्म भरने का एक और मौका दिया गया है जो कि पाँच नवंबर है। तो यहाँ पर हम लोग सारी जानकारी आप लोगों के सामने साझा करने वाला हूँ। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करोगे। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। ठीक है प्यारे दोस्तों, वीडियो प्रारंभ करने से पहले एक ज़रूरी सूचना दे दूं। ठीक है, ये जो कमेंट आप स्क्रीन पर देख रहे हो, इस तरह के कमेंटों की संख्या हज़ारों में छात्रों ने किया है। इसमें साफ साफ लिखा गया है, सर आप जो सजेशन एवं नोट्स हम लोगों को प्रोवाइड करवाते हो उसी से सारे सवाल एग्जाम में छपते हैं। तो प्यारे दोस्तों, यदि आप भी ग्रेजुएशन की सीरियसली पढ़ाई करना चाहते हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि यहीं से सारे कंटेंट, सारे महत्वपूर्ण कंटेंट सिर्फ और सिर्फ इसी चैनल के माध्यम से आप लोगों को बिल्कुल निःशुल्क में दिया जाता है, सभी ऑनर्स पेपर एवं सब्सिडरी पेपर का। तो उम्मीद करता हूं आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लिए होंगे। अब वीडियो की ओर हम लोग रुख करते हैं, आइए प्रारंभ करते हैं। तो प्यारे बच्चों, मैं यहाँ पर आप लोगों को साफ साफ बता दूं, पहले हम लोग एग्जाम प्रोग्राम को स्टेप बाय स्टेप समझने का काम करेंगे। इसके बाद एडमिट कार्ड कैसे आप एक मिनट में प्राप्त कर पाओगे और कहाँ आपका सेंटर पड़ा है इसके बारे में जानेंगे। तो मैं आप लोगों से नम्र अनुरोध करता हूं कि वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। उम्मीद है कि आप लोगों ने एग्जाम प्रोग्राम को मेरे बताने से पहले ही देख लिया होगा, परंतु आप लोगों को दोबारा भी देख लेना है, क्योंकि थोड़ी सी भी कन्फ्यूजन यदि हो जाती है तो फिर आपका एक साल बर्बाद होने से कोई नहीं रोक सकता। तो इसलिए मैं उम्मीद करता हूँ आप इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करोगे। एग्जाम रूटीन को पहले आप लोग स्टेप बाय स्टेप सुन लो, समझ लो।
ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो रिवाइज्ड प्रोग्राम, ठीक है, यानी कि पुनः संशोधित करके ये एग्जाम प्रोग्राम जारी की गई है बीएनएमयू के द्वारा। तो revised programme for degree part 3 honours and general examination 2022, ठीक है। आपके ऑनर्स पेपर यानी कि आप सभी बच्चों का ऑनर्स पेपर को कुल मिला के चार ग्रुप में बांटा गया है। पहला ग्रुप की बात करें, पहले ग्रुप में ए, दूसरा बी, सी तथा डी। इसके बाद ग्रुप ए में जो है history, philosophy, ancient Indian history, music, कुल मिला के पाँच ऑनर्स पेपर को जो है ग्रुप ए में रखा गया है। ग्रुप बी में बात कर ले तो ग्रुप बी में जितने भी लैंग्वेज लैंग्वेज ऑनर्स पेपर है उनको रखा गया है। साथ ही साथ यहाँ पर देख सकते हो ग्रुप बी में sociology, economics, rural economics, Hindi, Maithili, इसके बाद आपका आ जाता है बंगाली, संस्कृत, उर्दू, पार्शियन, ठीक है। ये सारे सब्जेक्ट को जो है ग्रुप बी में रखा गया है। इसके बाद ग्रुप सी में जो है पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स पेपर को रखा गया है, साइकोलॉजी, ज्योग्राफी, होम साइंस और एंथ्रोपोलॉजी को रखा गया है, ठीक है। ग्रुप डी में साइंस पेपर को रखा गया है। जैसा कि आप सभी देख सकते हो, यदि आपने फिजिक्स ऑनर्स पेपर में रखा है तो ग्रुप डी में है केमिस्ट्री, बोटनी, जूलॉजी, मैथमेटिक्स, जी हाँ, मैथमेटिक्स को भी ग्रुप डी में ही रखा गया है। और मैथमेटिक्स की थोड़ा यहाँ पर हम लोग चर्चा कर लेते हैं। मैथमेटिक्स जो बच्चे आर्ट्स वाले हैं, आर्ट्स वाले बच्चे यदि मैथमेटिक्स को ऑनर्स पेपर में रखे हैं तो आपको भी ग्रुप डी में ही रखा गया है। जो बच्चे साइंस वाले हैं उनको भी यदि आपने मैथमेटिक्स को ऑनर्स पेपर के रूप में रखा है तो आपको भी ग्रुप डी में ही रखा गया है। जियोलॉजी में, इसके बाद स्टेटिक्स, स्टेटिक्स जो बच्चे आर्ट्स वाले हैं उन्होंने स्टेटिक्स को ऑनर्स पेपर के रूप में रखा है तो उन्हें भी ग्रुप डी में रखा गया है। और साइंस वाले बच्चे तो ग्रुप डी में हैं ही, कॉमर्स को भी जो है ग्रुप डी में रखा गया है। और ये परीक्षाएं जो है दो सिटिंग में होने वाली है। कब होने वाली है? दो सिटिंग में होने वाली है। सुबह साढ़े नौ बजे से लेकर दोपहर साढ़े बारह बजे तक, ठीक है। सुबह साढ़े नौ बजे से लेकर दोपहर साढ़े बारह बजे तक ये परीक्षाएं चलेंगी फर्स्ट सिटिंग के हिसाब से। सेकेंड सिटिंग की बात करें, सेकेंड सिटिंग जो है दोपहर डेढ़ बजे से लेकर शाम साढ़े चार बजे तक, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। और ये परीक्षाएँ जो है सत्रह नवंबर से प्रारंभ होने वाली है, ठीक है। तो ग्रुप ए ग्रुप ए जिनका ग्रुप ए में जिनका भी ऑनर्स पेपर आता है उनकी परीक्षाएं जो है सत्रह तारीख को फर्स्ट सिटिंग में पांचवा पेपर होगा, ठीक है। इसके बाद सेकंड सिटिंग में ग्रुप बी वालों का पांचवा पेपर होगा सत्रह तारीख को। अट्ठारह तारीख को भी परीक्षाएं हैं। अठारह तारीख को ग्रुप सी वालों का पांचवा पेपर होगा फर्स्ट सिटिंग में और ग्रुप डी वालों का पांचवा पेपर होगा अठारह तारीख को सेकंड सिटिंग में, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। इसके बाद पहले दोस्तों उन्नीस तारीख को भी परीक्षाएँ हैं। उन्नीस तारीख को ग्रुप ए वालों का छठा पेपर होगा फर्स्ट सिटिंग में। इसके बाद ग्रुप बी वालों का जो है सेकंड सिटिंग में छठा पेपर होगा उन्नीस तारीख को, ठीक है। इसके बाद इक्कीस तारीख को, बीस को कोई भी परीक्षाएं नहीं है, बीस नवंबर को एक भी परीक्षाएं नहीं है, इक्कीस नवंबर से फिर परीक्षाएं स्टार्ट होती हैं। इक्कीस सितंबर नवंबर को जो है ग्रुप सी वालों का छठा पेपर होगा फर्स्ट सिटिंग में। वहीं बात कर ले ग्रुप डी वालों का सेकंड सिटिंग में छठा पेपर होगा इक्कीस तारीख को, ठीक है। इसके बाद बाईस तारीख को जो है ग्रुप ए वालों का सातवां पेपर होगा फर्स्ट सिटिंग में। इसके बाद ग्रुप बी वालों का सातवां पेपर होगा सेकंड सिटिंग में इक्कीस बाईस तारीख को, ठीक है, बाईस तारीख को।
इसके बाद प्यारे दोस्तों ग्रुप सी वालों का, ग्रुप सी वालों का सातवां पेपर होगा, सातवां पेपर होगा फर्स्ट सिटिंग में, फर्स्ट सिटिंग में होगा तेईस नवंबर को। इसके बाद ग्रुप डी वालों का सातवां पेपर होगा सेकंड सिटिंग में, ठीक है, तेईस तारीख को। इसके बाद चौबीस तारीख को भी परीक्षाएं, चौबीस तारीख को ग्रुप ए वालों का आठवां पेपर होगा, ग्रुप ए वालों का आठवां पेपर होगा चौबीस तारीख को, जी हाँ, ग्रुप ए वालों का आठवां पेपर होगा चौबीस तारीख को फर्स्ट सिटिंग में। इसके बाद सेकंड सिटिंग में ग्रुप बी वालों का आठवां पेपर होगा चौबीस नवंबर को, ठीक है। इसके बाद पहले दोस्तों बात कर ले यहाँ पर पच्चीस तारीख को, पच्चीस नवंबर को ग्रुप सी वालों का आठवां पेपर होगा फर्स्ट सिटिंग में, और ग्रुप डी वालों को जो है यानी कि ग्रुप डी वालों का पच्चीस तारीख को सेकेंड यानी कि आठवां पेपर होगा सेकंड सिटिंग में। इसके बाद छब्बीस तारीख को, छब्बीस तारीख को भी परीक्षा है, छब्बीस तारीख को जीएस पेपर का एग्जाम होगा साइंस तथा कॉमर्स वाले बच्चों का, ठीक है। साइंस यानी कि ग्रुप डी में जो भी बच्चे हैं उनका जीएस पेपर का एग्जाम होगा छब्बीस तारीख को, ठीक है, फर्स्ट सिटिंग में। इसके बाद छब्बीस तारीख को सेकंड सिटिंग में ग्रुप ए, ग्रुप ए बात कर ले यहाँ, ग्रुप ए और बी वालों का बच्चों का एग्जाम होगा जीएस पेपर, यानी जो बच्चे आर्ट्स रखे हैं उनका एग्जाम होगा सेकंड सिटिंग में छब्बीस तारीख को, ठीक है, यानी कि ग्रुप ए और बी वालों का। ग्रुप सी वालों की परीक्षाएं जो है अट्ठाईस तारीख को होगा सेकंड सिटिंग में जीएस पेपर का, ठीक है, ग्रुप सी वालों का, ठीक है, आर्ट्स जो यानी कि आर्ट्स में जो आते हैं। इसके बाद प्यारे दोस्तों यहाँ पर बात कर ले जनरल सब्जेक्ट का, जनरल का भी थोड़ा समझ लेते हैं, फिर हम लोग एग्जाम सेंटर की ओर रुख करेंगे। इसके बाद सत्रह तारीख को जो है यहाँ पर बात कर ले details of the revise programme for degree part three general exam 2022। तो जो बच्चे जनरल में हैं उनको जो है यानी कि यहाँ पर देख ले, सत्रह नवंबर को आपकी परीक्षाएं होंगी फर्स्ट सिटिंग में हिस्ट्री, ठीक है। इसके बाद साइंस वालों का बोटनी होगा, इसके बाद फिजिक्स यहाँ पर देख सकते हैं बोटनी होगा। इसके बाद प्यारे दोस्तों इकोनॉमिक्स है अठारह तारीख को फर्स्ट सिटिंग में। इस तरह जो है यहाँ पर देख सकते हैं आप सभी जनरल वाले बच्चे। और एग्जाम रूटीन से संबंधित कोई भी सवाल हो तो कमेंट करके पूछिए, मैं आपका यथासंभव जवाब देने का काम करूंगा। और आप लोगों को सजेशन चाहिए, जिन बच्चों को सजेशन चाहिए वो जल्दी से व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लेंगे, उनको सजेशन मिल जाएगा पीडीएफ के फॉर्मेट में, ठीक है, बिल्कुल निःशुल्क। और मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा आपका सेंटर लिस्ट और एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का सबसे नया और बेहतरीन तरीका, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो चुकी है और बच्चे उतना समय अपना देना नहीं चाहते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे। नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा मैं कैसे आप कुल मिलाकर एक मिनट में अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाओगे, और जो मैं सजेशन दूंगा उसका उत्तर भी बताऊंगा कैसे आप प्राप्त कर पाओगे नेक्स्ट वीडियो में। और सजेशन प्राप्त करने के लिए आप सभी को डिस्क्रिप्शन में दिए गए व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक ज्वाइन कर लेना है, ताकि आप लोगों को और भी फायदा मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye, take care, जय हिंद दोस्तों।